नमस्कार दोस्तों, India ab bolega news चैनल में आप सभी का स्वागत है। Jaunpur के नए Dm दिनेश चंद्र होंगे। Jaunpur के Dm रहे रविंद्र कुमार मादड़ का देर रात ट्रांसफर प्रयागराज के लिए कर दिया गया है। वहीं Jaunpur के नए Dm 2012 बैच के IAS दिनेश चंद्र को Jaunpur का Dm बनाकर शासन ने भेजा है। रविंद्र कुमार मादड़ ने लोकसभा चुनाव को सकुशल संपन्न कराए, हमेशा काम के प्रति ईमानदार व सजग रहे। Jaunpur के रविंद्र कुमार मादड़ का कार्यकाल लगभग नौ महीना रहा है। बता दें कि सहारनपुर में Dm का कार्यभार संभाल चुके चीनी उद्योग तथा गन्ना विकास विभाग उत्तर प्रदेश शासन के विशेष सचिव डॉक्टर दिनेश चंद्र को Jaunpur का नया जिलाधिकारी बनाया गया है। वह 2012 बैच के IAS हैं। वह Dm बहराइच के पद पर भी रह चुके हैं। गौरतलब हो कि डॉक्टर दिनेश चंद्र 5 नवंबर 2018 को अलीगढ़ में बतौर मुख्य विकास अधिकारी के पद पर तैनात थे। 15 फरवरी 2019 तक वह इस पद पर बने रहे। इसके बाद वह गाजियाबाद में नगर निगम के नगर आयुक्त बनाए गए। 15 अगस्त 2020 तक वह इस पद पर बने रहे। इसके बाद उन्हें 15 अगस्त 2020 को कानपुर देहात का Dm बनाया गया। 2 मार्च 2021 तक उन्होंने इस पद को संभाला। इसके बाद शासन ने इन्हें संस्कृत विभाग उत्तर प्रदेश का विशेष सचिव नियुक्त किया। 2 मार्च 2021 से 5 जून 2021 तक वह इस पद पर तैनात थे। इसके बाद शासन ने उन्हें 5 जून 2021 को बहराइच का Dm नियुक्त किया। 19 मई 2023 तक वह बहराइच के Dm रहे। इसके बाद 19 मई 2023 को उन्हें सहारनपुर का Dm बनाया गया। 25 जून 2024 तक वह इस पद पर रहे। इसके बाद शासन ने उन्हें 25 जून 2024 को चीनी उद्योग एवं गन्ना विकास विभाग लखनऊ का विशेष सचिव बनाया। वह इस पद पर बने रहे। 13 सितंबर 2024 की रात को उन्हें Jaunpur के नए जिलाधिकारी के रूप में शासन द्वारा भेज दिया गया। दिनेश चंद्र का जन्म 1 जुलाई उन्नीस को बिजनौर जिले में हुआ।